Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे vikram-S के बारे में, जो कि भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन isro द्वारा देश का पहला private rocket vikram-S launch किया गया है। ये रॉकेट आवाज़ की गति से पाँच गुना ज़्यादा स्पीड से अंतरिक्ष की ओर गया है। इस रॉकेट को Hyderabad में स्थित skyroot aerospace कंपनी ने बनाया है। vikram-S की लॉन्चिंग sriharikota स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से हुई है। 81.5 किलोमीटर की ऊंचाई पर तीन पेलोड सफलता से इंजेक्ट किए गए हैं। 89.5 किलोमीटर की अधिकतम ऊंचाई इससे हासिल की गई है और फिर समुद्र में स्प्लैश डाउन हो गया है। ये इस मिशन को प्रारंभ नाम दिया गया है। ये देश की स्पेस इंडस्ट्री में प्राइवेट सेक्टर की एंट्री को नई ऊंचाइयां देगा। बात अगर करें वीके रॉकेट के बारे में तो गैर सरकारी संस्थान और startup Skyroot aerospace private limited ने वीकेएस रॉकेट को विकसित किया है। यह लगभग 550 किलोग्राम वजन वाला एक single stage spin stabilised solid propellant rocket है। इसे कार्बन मिश्रित संरचनाओं और थ्री डी मुद्रित घटकों सहित उन्नत तकनीकों का उपयोग करके बनाया गया है। इसकी लॉन्चिंग से पहले यह अनुमान था कि रॉकेट अधिकतम 101 किलोमीटर तक की ऊंचाई को प्राप्त करने के बाद समुद्र में आके गिरेगा। प्रक्षेपण की कुल अवधि 300 सेकंड है। रॉकेट अंतरिक्ष में कुल तीन पेलोड लेकर गया, जिसमें से एक पेलोड विदेशी है। क्योंकि vikram-S देश का पहला प्राइवेट रॉकेट है, इसलिए ये विशेष हो जाता है। इसमें क्या-क्या खासियत है? skyroot aerospace कंपनी ने विक्रम सीरीज के रॉकेट को डेवलप किया है। इस सीरीज में तीन रॉकेट विक्रम वन, टू और थ्री हैं। इन तीनों की लॉन्चिंग से पहले vikram-S rocket की लॉन्चिंग होनी थी, जो एक सब ऑर्डिनेट रॉकेट है। ये एक single stage subordinate launch vehicle यानी रॉकेट है, जो तीन पेलोड को स्पेस में लॉन्च कर चुका है। skyroot ने भारत के space programme के जनक कहे जाने वाले महान वैज्ञानिक vikram sarabhai के सम्मान में अपने लॉन्च व्हीकल यानी रॉकेट का नाम विक्रम रखा है। इस मिशन की कामयाबी skyroot कंपनी के लिए बेहद अहम है। vikram-S rocket skyroot के लिए विक्रम सीरीज रॉकेट की लॉन्चिंग के लिए एक टेस्टिंग की तरह है। vikram-S rocket की करीब 80% टेक्नोलॉजी वही है जो skyroot के ऑर्बिटल रॉकेट विक्रम वन में इस्तेमाल की गई है, जिसे अगले साल यानी कि 2023 में लॉन्च करने की योजना है। Skyroot कंपनी का कहना है कि इस लॉन्चिंग के दौरान रॉकेट के सॉलिड फ्यूल इंजन कलाम वन के प्रदर्शन की सबसे करीब से निगरानी की जाएगी। प्राइवेट रॉकेट लॉन्चिंग से फायदे क्या-क्या होने वाले हैं? तो vikram-S rocket की लॉन्चिंग से भारत में स्पेस सेक्टर में प्राइवेट कंपनियों के आने का रास्ता खुलेगा, जिसे 2020 में प्राइवेट सेक्टर के लिए खोला गया था। उसके बाद से इस सेक्टर में बेलाट्रिक्स एरोस्पेस, अग्निकुल, ध्रुव एस्ट्रोगेल जैसी कई कंपनियां आ चुकी हैं। अगर वैश्विक स्तर पे बात करें तो space X private rocket launching के लिए एक कंपनी है जो बहुत सफलता से काम कर रही है। अब तक देश के सभी स्पेस मिशन और रॉकेट बनाने का काम इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी isro करता रहा है, जो कि सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है। केंद्र ने पिछले साल स्पेस टेक सेक्टर में प्राइवेट कंपनियों के बीच सहयोग के लिए इंडियन स्पेस एसोसिएशन की शुरुआत की थी। देश में स्पेस सेक्टर को प्राइवेट कंपनियों के लिए खोलने से इनोवेशन बढ़ेगा और कम खर्च में सैटेलाइट लॉन्चिंग को बढ़ावा मिलेगा। इससे इन कंपनियों को अपना स्पेस मिशन पूरा करने का मौका मिलेगा और अंतरिक्ष की उड़ान सभी के लिए सस्ती, विश्वसनीय और नियमित होगी। प्राइवेट कंपनियों के आने से भारत को दुनिया के 400 अरब डॉलर यानी कि करीब बत्तीस हजार करोड़ रुपए के स्पेस टेक मार्केट में अपनी जगह बनाने में मदद मिलेगी। भारतीय स्पेस टेक इंडस्ट्री के 2035 तक 77 अरब डॉलर यानी करीब 6200 करोड़ रुपए का हो जाने का अनुमान लगाया जा रहा है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.